एनिमे के स्टार्टिंग में हमें हमारा मेन कैरेक्टर दिखाया जाता है, जिसका नाम इटामी यूजी है और वो एक ओटाकू है 33 एज का। फिर हमें एक सिटी दिखाई जाती है, जिस सिटी में इटामी यूजी रहता है। यूजी एक ट्रेन में होता है और वहाँ पर गेम खेल रहा था, वो जीतने ही वाला था, लेकिन चार्जिंग खत्म होने की वजह से वो हार जाता है। असल में यूजी एक कॉमिक खरीदने के लिए जा रहा है, जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। फिर हमें सिटी की एक अजीब सी जगह दिखाई जाती है, जहाँ पर एक गेट बन रहा था। फिर सीन जाता है यूजी की तरफ। यूजी कॉमिक खरीदने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था, लेकिन चलते चलते खंबे से टकरा जाता है और वहीं पर गिर जाता है। वो उसे हेलुसिनेशन होने लगती है। वो उसे एक एल्फ गर्ल और एक सॉर्सरर और एक तीसरी लड़की दिखती है। यूजी के पास एक बंदा आता है और कहता है, क्या तुम ठीक तो होना, जल्द से उठ जाओ। और फोन के अंदर मांगा कैरेक्टर्स देख लेता है और कहता है, तुम भी वो पॉपुलर मांगा खरीदने के लिए जा रहे हो। और यूजी कहता है, तुमसे पहले मैं वो मांगा खरीदूंगा। दोबारा हमें सिटी की वही जगह दिखाई जाती है जहाँ पर गेट बन रहा था। वो गेट पूरी तरह से बन जाता है। उस गेट के अंदर से काफ़ी सारे इंसान, मॉन्स्टर और ड्रैगन्स निकल कर आते हैं और सभी के सभी इंसानों पर अटैक करना शुरू कर देते हैं और उन्हें मारने लगते हैं। काफ़ी सारे इंसान भाग रहे थे, लेकिन वो लोग काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थे। स्टोर के अंदर से यूजी भी ये सब कुछ देख रहा था। वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है, लेकिन जल्दी से वो स्टोर से बाहर निकल आता है। बाहर एकदम अफरा तफरी मची हुई थी और सभी लोग भाग रहे थे। यूजी कहता है, अगर ऐसा ही चलता रहा तो कॉमिक कैंसिल हो जाएगी, उसे मैं खरीद नहीं पाऊंगा। एक पुलिस ऑफिसर ड्रैगन्स के ऊपर फायर कर रहा था। एक नाइट उस पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगता है, तभी यूजी आता है और उस नाइट को पकड़कर वहीं पर मार देता है। वो पुलिस भी काफ़ी घबरा जाता है। यूजी ऑफिसर से कहता है, हमें सिटी को खाली कर देना चाहिए ताकि सिविलियंस की जान बच जाए, लेकिन ऑफिसर उसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन उन्हें इंस्पेक्टर का कॉल आता है और वो भी यही कहता है, सिविलियंस की जान बचाने के लिए हमें शहर को खाली करना पड़ेगा। और उसकी बात मानते हुए सभी को बाहर निकाला जाता है। जो लोग गेट से आए थे उन लोगों का कैप्टन कहता है, हमें यहाँ पर कब्जा करना पड़ेगा, ये जगह जानी पहचानी लगती है। अब इनके लिए कब्जा करना तो नामुमकिन था क्योंकि यहाँ पर मिलिट्री आ चुकी थी। हेलीकॉप्टर एक ड्रैगन के ऊपर फायर करता है और उसे वहीं पर मार डालता है और बहुत सारे टैंक मॉन्स्टर्स और नाइट के ऊपर फायर करते हैं और उन्हें मारने लगते हैं। कुछ ही देर में जितने भी लोग गेट से आए थे वो सारे के सारे मारे जाते हैं। काफ़ी सारे ऐसे लोग थे जिनकी फैमिली मारी जा चुकी थी और यूजी को एक लड़की दिखती है जो अपने मॉम डैड को ढूंढ रही थी। यूजी उसके पास जाता है और कहता है, मैं तुम्हारी मदद करूंगा तुम्हारे मॉम डैड को ढूंढने में। फिर मैं काफ़ी सारे दिन के बाद का सीन दिखाया जाता है। यूजी को एक अवार्ड मिलता है क्योंकि उसने काफ़ी सारे लोगों की जान बचाई थी और उसे आर्मी का सेकंड ल्यूटिनेंट बना दिया जाता है। यूजी अब सेकंड ल्यूटिनेंट बन गया था, लेकिन तब भी यूजी को अपनी मांगा की चिंता थी, वो मांगा नहीं खरीद पाया था। यूजी अब काफ़ी ज़्यादा फेमस हो चुका था, उसकी फोटो अखबारों में छपती है और वो न्यूज़ में भी आता है। यूजी काफ़ी पॉपुलर हो गया था। यूजी अपने दोस्त कुराटा के साथ ट्रेनिंग कर रहा था और कुराटा उससे कहता है, तुम तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुके हो, तुम्हारे आसपास लड़कियां ही लड़कियां होगी, एक एक एक्स्ट्रा हो तो मुझे भी दे देना। लेकिन यूजी उस पर चिल्लाने लगता है। फिर लंच ब्रेक हो जाता है, वो दोनों ही खाना खा रहे थे और कुराटा कहता है, तुम काफ़ी पॉपुलर हो, तुम्हें सब कुछ मिल गया है, तब भी तुम्हारा चेहरा उतरा हुआ क्यों है? और यूजी कहता है, मैं अपनी मांगा नहीं खरीद पाया, अगर मुझे अपनी हॉबीज़ और काम को चुनना हो तो मैं अपनी हॉबीज़ को ही चुनूँगा। कुराटा बताता है, मैं भी उस कॉमिक को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता हूँ, वो जगह पर मैं भी मौजूद था कॉमिक खरीदने के लिए। ये बात सुनने के बाद यूजी काफ़ी एक्साइटेड हो जाता है और कहता है, चलो बताओ तुम्हें कौन सा कैरेक्टर पसंद है। और उन दोनों को एक सोल्जर दिख रहा था क्योंकि वो दोनों टाइम पास कर रहे थे। और उसके बाद यूजी और कुराटा ट्रेनिंग करने लगते हैं। जो सोल्जर लंच टाइम पर उन दोनों को दिख रहा था वो अभी भी उन पर नजर रखे हुए था। फिर तीन महीने बाद का सीन दिखाया जाता है। प्राइम मिनिस्टर सभी जनता से कहता है, कुछ महीनों पहले गिंजा सिटी में गेट खुला था और वहाँ पर काफ़ी सारी तबाही मच गई थी, काफ़ी सारे लोगों की मौत हो गई थी। हम लोगों ने उस गेट को तबाह करने के बारे में सोचा, लेकिन हमें नहीं पता उसे तबाह करने के बाद क्या होगा, इसलिए हम लोगों ने फैसला किया है हम वहाँ पर एक आर्मी की टीम भेजेंगे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। फिर वो दिन आ जाता है जिस दिन एक आर्मी की टीम उस गेट के अंदर एंटर करने वाली थी। सोल्जर्स का कैप्टन कहता है, हमें नहीं पता गेट के अंदर क्या होगा, अगर तुम्हारी जान पे बनी आए तो उस बंदे को वहीं पर मार डालना। और यूजी की नज़र उस लड़की को पड़ जाती है जो अपने मॉम डैड को ढूंढ रही थी। असल में उसके मॉम डैड उस हादसे में मारे गए थे। फिर पूरी टीम उस गेट के अंदर एंटर करने लगती है। आर्मी के पास काफ़ी सारे टैंक थे, वो सारे के सारे टैंक उस गेट के अंदर एंटर करने लगते हैं। कुराटा यूजी से कहता है, दुखी मत हो यार, हो सकता है उस दुनिया में काफ़ी सारी कैट गर्ल हो सकती है, अगर ऐसा हुआ तो हमारे तो मज़े ही मज़े होंगे। यूजी उसकी बात सुनकर काफ़ी खुश हो जाता है और कहता है, मुझे भी ऐसा ही लगता है। आर्मी टीम उस गेट के पार पहुंच जाती है। उस दूसरी दुनिया के गेट के आसपास सारी ज़मीन एकदम बंजर थी और पेड़ पौधे भी नहीं थे। आर्मी टीम को सामने लाइट दिखती है और वहाँ पर कुछ लोग थे। टैंक में से काफ़ी सारे सोल्जर निकल आते हैं और अपनी फाइटिंग पोजीशन में आ जाते हैं क्योंकि उन्हें वहाँ पर फाइट करनी पड़ सकती थी। और यूजी भी फाइट के लिए एकदम बिल्कुल तैयार था। हमें गेट के उस पार की दुनिया दिखाई जाती है। एक बंदा अपने किंग मोल्डो से कह रहा था, वो लोग काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, उन लोगों ने हमारी आर्मी के सिक्सटी परसेंट लोगों को मार डाला है और उन लोगों ने हिल्स पर भी कब्जा कर लिया है। शायद वो लोग धीरे धीरे हमारे पूरे किंगडम पर कब्जा कर ले, वो काफ़ी स्ट्रांग है। और किंग मोल्डो कहता है, ये सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा बुरी है, हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। और कुछ लोग कहने लगते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए हम उन लोगों को हमारे किंगडम पर कब्जा करने नहीं देंगे, हम लोग मरते दम तक फाइट करेंगे। फिर हमें डुरान नाम का एक बंदा दिखाया जाता है जो आर्मी का कैप्टन होता है और यूजी की टीम के ऊपर हल्ला बोलने के लिए जा रहा था। वो अपनी आर्मी से कहता है, हमें यहीं पर रुकना पड़ेगा और वो लोग वहीं पर कैंप लगा देते हैं और इस बात पर डिस्कस कर रहे थे हम दुश्मनों को किस तरह से हरा सकते हैं। वो लोग फैसला करते हैं कल सुबह होते ही वो अटैक कर देंगे और दुश्मनों को ख़त्म कर देंगे। फिर बाकी सारे लोग चले जाते हैं। कैप्टन डुरान और एक बंदा बचता है और डुरान कहता है, हम लोग पक्का उन्हें हरा देंगे क्योंकि हमारे पास तीन लाख की आर्मी है और मुझे लगता है कि वो लोग बस दस हज़ार से ज़्यादा नहीं होंगे। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। डुरान आर्मी को तैयार करके अटैक करने के लिए बिल्कुल तैयार था और तभी एक बंदा आता है और कहता है, सर डुरान, अभी तक इंपीरियल आर्मी नहीं आई है, हमें क्या करना चाहिए? और डुरान कहता है, हम अटैक करेंगे। और सारे लोग अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं और दूसरी तरफ यूजी के एक टीम मेंबर ने उन पर नजर रखी हुई थी, उसे पता चल जाता है कि अटैक होने वाला है। और जैसे ही डुरान की आर्मी यूजी के बेस के लगभग पास आती है, वहाँ पर बहुत सारे टीम।
टीएनटीस होते हैं जो फटने लगते हैं और धीरे धीरे करके बहुत सारे सोल्जर्स मारे जाते हैं और डुरान दूर से ये सब कुछ देख रहा था। डुरान के आर्मी के ऊपर अब टैंक से अटैक होने लगता है और बहुत सारे सोल्जर्स मारे जाते हैं। डुरान के लगभग एक लाख सोल्जर्स मारे जाते हैं। रात को वो लोग मीटिंग कर रहे थे और एक बंदा कहता है, पता नहीं यहाँ पर इंपीरियल आर्मी क्यों नहीं है, लेकिन आते भी तब भी वो लोग भी कुछ नहीं कर पाते। और डुरान कहता है, हम लोग भाग नहीं सकते, हमें फाइट करनी पड़ेगी। हम लोगों ने उनकी टीम के एक भी मेंबर को नहीं देखा, पता नहीं वो लोग किस तरह के हथियार का इस्तेमाल कर रहे हैं, पर मेरे पास एक प्लान है, हम रात को अटैक करेंगे। रात को डुरान के सोल्जर्स बिल्कुल तैयार होते हैं अटैक करने के लिए। वो लोग आगे बढ़ने लगते हैं, लेकिन उनके तो पहली बार से भी बहुत ज़्यादा बुरी तरह से लगते हैं। उन पर मिसाइल से अटैक होता है, वहाँ पर मिसाइल फटने लगते हैं। डुरान तो अपने घोड़े के साथ वहाँ से भागने लगता है, लेकिन उसका घोड़ा फेंसेस में अटक जाता है और डुरान नीचे गिर जाता है। अब उनके ऊपर गोलियों से हमला होने लगता है और बहुत सारे लोग मारे जाते हैं। डुरान काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और तीर कमान को पकड़ लेता है और कहता है, मैं इस तरह से हार नहीं मान सकता, और एक तीर फायर करता है, पर वो तीर आगे पहुंचता भी नहीं और डुरान के लगभग पास में ही एक मिसाइल गिरता है और उस ब्लास्ट में डुरान भी मारा जाता है। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है। बमबारी की वजह से ज़मीन की हालत काफ़ी ज़्यादा खराब होती है। यूजी और उसके टीम मेंबर सारी जगह को एकदम अच्छे से दिख रहे थे। सीन जाता है किंगडम की तरफ। किंग मोल्डो को ये खबर मिल जाती है उनके आर्मी के लगभग एक लाख से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है और वो लोग जीत नहीं पाए हैं। तभी वहाँ पर किंग की बेटी आ जाती है जिसका नाम था पीना, और पीना कहते हैं, मैंने सुना हमारी आर्मी पूरी तरह से हार चुकी है, दुश्मन टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, उन लोगों ने हिल के ऊपर कब्जा कर लिया है, हमें जल्द से जल्द कुछ करना पड़ेगा और हिल को वापस लेना पड़ेगा। किंग कहता है, परफेक्ट, अगर तुम चाहो तो वहाँ पर जाकर इन्वेस्टिगेट कर सकती हो। पीना कहते हैं, आपने जो काम है वो समझ गए, मैं आपके ऑर्डर को फॉलो करूँगी। फिर सीन चेंज होता है, हमें यूएसए का सीन दिखाया जाता है। वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने एक मीटिंग बिछाई हुई थी और एक बंदा कहता है, प्राइम मिनिस्टर, जापान ने उस गेट के अंदर एक टीम भिजवाई है, क्या हमें भी कुछ करना चाहिए? वो लोग कुछ भी नहीं कर पा रहे, हमें भी एक टीम भिजवानी चाहिए। लेकिन प्राइम मिनिस्टर कहता है, बाकी सारी कंट्रीज जापान का इसमें साथ दे रही है गेट के बारे में पता लगाने के लिए, अगर हम लोगों ने कुछ ऐसी वैसी हरकत की तो हमारे लिए बुरा होगा, हमें शांत रहना चाहिए। बस सही समय आने तक सीन जाता है यूजी की टीम आर्मी की तरफ। यूजी को एक ऑर्डर मिलता है, उसे आसपास की जगह को इन्वेस्टिगेशन करना है और यूजी को तीसरी रिकॉन टीम को कमांड करने का मौका भी मिल जाता है। यूजी के कहने पर तीसरी रिकॉन टीम बिल्कुल तैयार हो जाती है और यूजी मरी हुई आवाज़ में कहता है, मैं तुम लोगों का कमांडर हूँ और मेरी सारी बातें तुम लोगों को माननी है, हमें इन्वेस्टिगेशन के लिए जाना है। और सभी लोग गाड़ी में बैठ जाते हैं और निकल जाते हैं। काफ़ी देर तक गाड़ी चलाने के बाद फाइनली उन लोगों को एक विलेज मिलता है। यूजी की टीम विलेज वाले लोगों से एकदम अच्छे से बात करती है और उनका काम बन जाता है। यूजी की टीम आगे निकल जाती है। यूजी कहता है, ये तो जितना सोचा था उससे भी आसान निकला, हम लोगों ने तो सब कुछ संभाल लिया। कुराटा कहता है, मैंने सोचा था यहाँ पर मुझे कैट गर्ल मिलेगी पर ऐसा कुछ भी नहीं निकला, एक एक मैजिकल गर्ल तो होनी ही चाहिए थी। यूजी कहता है, मैजिकल गर्ल ये तो कितना ज़्यादा शानदार है। गाड़ी चलाते चलाते शाम हो जाती है और यूजी की टीम जिस विलेज से गुजरी थी उस विलेज का नाम कोडा विलेज था। यूजी का एक मेंबर कहता है हाँ शायद हमें बजट की कमी पड़ने वाली है। उन लोगों को सामने काफ़ी सारा धुआँ दिखता है जो जंगल में से आ रहा था। वो लोग रुक कर देखते हैं, वहाँ पर एकदम घंघोर तरीके से आग लगी हुई थी। टेलीस्कोप से देखने पर उन्हें पता चलता है वहाँ पर एक ड्रैगन है जो आग लगा रहा है। टीम मेंबर्स कहते हैं कि कमांडर हमें क्या करना चाहिए, और यूजी कहता है आग शांत होने के बाद हम लोग वहाँ पर जाएंगे इन्वेस्टिगेट करने के लिए। अगले दिन सारी आग एकदम शांत हो जाती है और यूजी की टीम सारी जगह को अच्छे से देखने लगते हैं। यूजी एक कुएं के ऊपर बैठा हुआ था और पानी पी रहा था। यूजी कुएं के अंदर एक बाल्टी डालता है ताकि उसे पानी वगैरह मिल जाए और कुएं के अंदर टॉर्च लगाकर देखा जाता है वहाँ पर एक एल्फ लड़की थी जो बेहोश थी। यूजी कुएं के अंदर उतरता है उस एल्फ गर्ल की मदद करने के लिए। उन दोनों को ही ट्रक से बाहर खींचा जाता है। उसके बाद एल्फ गर्ल बेहोश थी इसलिए फीमेल सोल्जर उसका ट्रीटमेंट करने लगते हैं। कुराटा बहुत ज़्यादा खुश होता है और कहता है फाइनली हमें एक एल्फ गर्ल मिल गई, मुझे यकीन है आगे चल के हमें एक कैट गर्ल भी मिलेगी। यूजी कहता है क्या तुम्हें एल्फ गर्ल पसंद है, और तभी वहाँ पर कुराकावा नाम के एक सोल्जर आते हैं और कहते हैं वो एल्फ गर्ल खतरे से बाहर है। और यूजी कहता है हम उसे छोड़ नहीं सकते, हमें उसे अपने साथ ले लेना चाहिए। और कुरोकावा कहते हैं तुम दोनों चाहते हो उसे हम अपने साथ ले ले, आखिर तुम दोनों का इरादा क्या है। और वो दोनों ही कहते हैं हम दोनों तो बस मदद करना चाहते हैं। फिर सभी लोग अपनी गाड़ियों को तैयार करके अपने बेस की तरफ बढ़ते हैं। उनका बेस एलनस हिल की तरफ बना हुआ था, वो लोग उस तरफ बढ़ने लगते हैं। यूजी की टीम कोडा विलेज के यहाँ रुकती है और गांव वालों को बताने की कोशिश करते हैं कि हम लोगों ने एक बड़े से पक्षी को देखा जो आग फेंक रहा था और उसने पूरे जंगल को जला दिया। और विलेज चीफ कहता है वो ज़रूर फायर ड्रैगन होगा। और यूजी बताता है हमें एल्फ गर्ल भी मिली, क्या तुम लोग इसे विलेज में रख सकते हो। लेकिन विलेज चीफ अपना सर हिलाकर कहता है हम लोग एल्फ को अपने गांव में नहीं रख सकते। गांव में एकदम अफरा तफरी मची हुई थी क्योंकि पूरे गांव वाले विलेज को छोड़ के जाने वाले थे। फायर ड्रैगन ने इंसानों का स्वाद चख लिया था और वो जल्दी उन पर भी अटैक करने वाला था, इसलिए यहाँ पर रहना खतरे से खाली नहीं था। झील के पास एक घर होता है, वहाँ से एक बुढ़ा निकल कर आता है तो इसका नाम काटो है। और वहाँ पर एक लड़की भी होती है जिसका नाम लीले होता है। लीले कहती है मास्टर हम ज़्यादा सामान को नहीं ले जा सकते, लेकिन वो बुढ़ा तो बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह हरकतें करने लगता है। और लीले कहती है हम ज़रूरी किताबें ले सकते हैं। बुढ़ा काफ़ी खुश हो जाता है और कहता है तुम तो काफ़ी स्मार्ट हो, और उसके बारे में अश्लील बातें करने लगता है। लेकिन लीले गुस्सा हो जाती है और उसके ऊपर मैजिक यूज़ करती है। बुढ़ा कहता है मैजिक काफ़ी कीमती होता है, इसे इस्तेमाल मत करो। फिर वो दोनों सारा सामान तैयार कर लेते हैं और वहाँ से निकलने लगते हैं और पूरा गांव भी तैयार हो चुका था गांव छोड़ने के लिए। वहाँ पर लीले और कांटो भी पहुंच जाते हैं। सामने कांट पलट गई थी और एक छोटी लड़की को काफ़ी ज़्यादा चोट लगी थी। लीले जल्दी से उसके पास पहुंच जाते हैं और यूजी के टीम मेंबर्स कहते हैं सामने से हटो, यहाँ पर खतरा है। और तभी घोड़ा आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है और यूजी के टीम मेंबर के पास कोई भी रास्ता नहीं बचता, उन्हें घोड़े को मारना ही पड़ता है। कुराटा यूजी से कहता है अब ये मत कहना हम जिंदगी भर गांव वालों की रक्षा करते फिरेंगे। फिर हमें रात का सीन दिखाया जाता है। एक जगह पर काफ़ी सारे लोग होते हैं जो आग लगा कर बैठे हुए थे और कोटा विलेज के बारे में बातें कर रहे थे।
सारे गाँव वाले गाँव छोड़ के जाने वाले हैं, हमें वहाँ पर जाना चाहिए और गाँव वालों पर कब्जा कर लेना चाहिए। और दूसरा कहता है, आइडिया काफ़ी अच्छा है, हम तो मौज करेंगे। तभी वहाँ पर एक बंदा नीचे गिर जाता है क्योंकि यहाँ पर एक लड़की आ गई थी जिसके हाथ में एक बहुत ज़्यादा खतरनाक वेपन था। वो लड़की खुद को रूरी मर्क्यूरी डार्क गॉड की बारह अपोस्टल में से एक बताती है। डार्क गॉड के अपोस्टल का नाम सुन के वो लोग काफ़ी ज़्यादा घबराने लगते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन रूरी तो कतई पावरफुल थी, वो एक एक करके सभी को मारने लगती है और सभी को ख़त्म कर डालती है। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, गाँव वालों ने वो गाँव छोड़ दिया था और काफ़ी दूर आ गए थे। अभी तक एल्फ गर्ल को होश नहीं आया था और एक कार चलते चलते कीचड़ में फंस जाती है। यूजे के टीम मेंबर्स कार्ट को निकालने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं और आगे चल के एक कार्ट का टायर टूट जाता है, उन्हें कार्ट को जलाना पड़ता है क्योंकि वो लोग कार्ट को नहीं जलाते तो आगे नहीं बढ़ पाते। कुरुकावा यूजी से कहते हैं हमें और व्हीकल्स को बुला लेना चाहिए, लेकिन यूजी बताता है अगर हम लोगों ने ऐसा किया तो हम पर अटैक भी हो सकता है और अटैक में गाँव वालों की मौत हो सकती है, इसलिए हमें नहीं करना चाहिए। और यूजी सामने दूरबीन से देखता है, सामने काफ़ी सारे क्रॉस थे और वहाँ से रूरी आगे बढ़ रही थी। रूरी ने कहती है तुम लोग कहाँ पर जा रहे हो, लेकिन यूजी उसकी भाषा को अच्छे से समझ नहीं पाता, पर बच्चे काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और रूरी के पास पहुँच जाते हैं और उसे सारी बातें समझा देते हैं। हम लोग गाँव को छोड़ रहे हैं। रूरी की नज़र यूजी के ऊपर जाती है। रूरी कहती है आखिर ये अजीब लोग और ये अजीब चीज़ें है क्या, और बच्चे बताते हैं ये लोग काफ़ी अच्छे हैं, इन लोगों ने हमारी मदद की। और रोरी कहती है मैं इसकी सवारी करना चाहती हूँ और यूजी की गोदी में बैठ जाती है। और यूजी शर्मा रहा था, गाड़ी हिल रही थी और कुराटा कहता है कमांडर ये अन्याय है, तुम अकेले के लिए मजे ले रहे हो। कुछ समय बाद वो लोग काफ़ी आगे पहुँच जाते हैं और अचानक गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। यूजी को सामने एक ड्रैगन दिखता है जिसको एक बड़ा सा ड्रैगन खा जाता है। असल में वो फायर ड्रैगन था। ड्रैगन फायर से गांव वालों पर अटैक कर देता है और वहाँ पर अफरा तफरी मच जाती है, काफ़ी सारे लोग मारे जाते हैं। यूजी के टीम मेंबर्स उस ड्रैगन के ऊपर गोलियां फायर करने लगते हैं, लेकिन गोलियों का भी कोई असर नहीं हो रहा था। ड्रैगन फायर से अटैक करता है पर यूजी की टीम मेंबर हैवी ड्राइवर थे वो बच जाते हैं। एल्फ गर्ल भी उठ जाती है और उठकर कुराटा को अपनी आंख दिखाने लगती है और कुराटा समझ जाता है ड्रैगन की आंख पर अटैक करना है। वो अपने साथियों को बता देता है और वो सारे लोग ड्रैगन की आंख पर अटैक करने लगते हैं। वो एकदम डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। इसी का फायदा उठाकर एक मेंबर बजुका से उस पर निशाना लगाने लगता है और बजुका फायर कर देता है, लेकिन वो मिसाइल एकदम मिस हो जाती है। तभी रूरी निकलती है और अपने वेपन को उस ड्रैगन की तरफ फेंकती है। ड्रैगन का आगे का ग्राउंड पूरा टूट जाता है और मिसाइल ड्रैगन को लग जाती है। ड्रैगन काफी जोर से चिल्लाता है और चिल्लाते हुए वहां से भाग जाता है। यूजी की टीम जैसे तैसे जीत गई थी। जितने भी गांव वाले मरे थे उनका अंतिम संस्कार किया जाता है और गांव वाले काफी ज्यादा दुखी थे और एक लड़की काफी ज्यादा रो रही थी, लेकिन यूजी उसे सहारा देता है। यूजी कहता है जितने भी सर्वाइवर बचे हैं वो शायद अपने रिश्तेदारों के पास चले जाएंगे और कुछ लोग तो नए शहर में सेटल हो जाएंगे, ये उनके लिए काफी ज्यादा अच्छा है। गांव का चीफ और पूरे गांव वाले यूजी की टीम को दिल से शुक्रिया कहते हैं और उन लोगों का रास्ता अलग हो जाता है। यूजी की टीम सभी को बाय बोलते हैं और गांव वाले भी उन्हें बाय कहते हैं। कुरुकावा कहते हैं लेफ्टिनेंट अब हमें क्या करना है, क्योंकि कुछ लोग तो उनके साथ ही थे।
और यूजी कहता है, इन लोगों को हम अपने साथ ले जाएंगे। और कुरुकावा कहते हैं, मुझे यही लगा था। हमें उस एल्फ गर्ल का पास्ट दिखाया जाता है। उस एल्फ गर्ल का नाम टूका लूना मार्सो है। टूका के डैड काफ़ी ज़्यादा घबराए हुए होते हैं क्योंकि उनके विलेज पर एक ड्रैगन ने अटैक कर दिया था। टूका के डैड टूका को बचाने के लिए कुएं के अंदर फेंक देते हैं। फिर अचानक टूका उठ जाती है। वो एक सपना देख रही थी। यूजी उससे कहता है, तुम उठ गए, हम जल्दी बेस पर पहुंचने वाले हैं। और मिलिट्री ने बेस को काफ़ी बड़ा बना दिया था। फिर सीन चेंज होता है, हमें एक बार दिखाया जाता है जहाँ पर एक वेटर सभी कस्टमर को बता रही थी ग्रीन कलर वाले सोल्जर्स ने एक ड्रैगन को भगाया था। असल में ये औरत उसी विलेज का हिस्सा थी जो अब एक वेटर का काम करती एक बार में। वेटर कहती, मैंने अपनी आंखों से उन ग्रीन सोल्जर को देखा था, वो लोग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे और पूरे ड्रैगन को भगाया था। मेरे ख्याल से वो लोग ड्रैगन को ख़त्म भी कर सकते थे, लेकिन कोई भी कस्टमर उसकी बात पर यकीन नहीं कर रहा था। और वहीं पर प्रिंसेस पीना भी होते हैं अपने कुछ मेंबर के साथ। तो मैं इंट्रोड्यूस कराता हूँ, लड़की का नाम उनो है और इस बंदे का नाम नॉर्मा है और आखिरी वाले बुड्ढे का नाम ग्रे है। शायद लड़की का नाम उनो नहीं यूनो है। और यूनो वेटर से और भी ज़्यादा ग्रीन सोल्जर के बारे में पूछती है, लेकिन वेटर को और ज़्यादा नहीं पता था। वो कहती है मुझे नहीं पता। और जैसे ही वो पैसे निकालती है वेटर झट से मान जाती है और कहती है मैं और भी ज़्यादा बताऊंगी। उन लोगों के पास एक मैजिकल वेपन है लोहे का बना हुआ, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और उन सभी के पास एक अजीब सी चीज़ है जिसके ऊपर वो बैठकर बहुत ज़्यादा स्पीड से ट्रैवल कर सकते हैं। यूजी सभी को लेकर अपने बेस तक पहुंच गया था। यूजी का सीनियर उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा चिल्ला रहा था, आखिर तुम इन लोगों को यहाँ पर क्यों लेकर आई है। और यूजी कहता है हमें क्या करना चाहिए। और सीनियर चिल्लाकर कहता है मैं भी यही जानना चाहता हूँ। और उसके बाद यूजी अपना उतरा हुआ चेहरा लेकर अपने टीम मेंबर्स के पास पहुंचता है और तभी उसके पास फर्स्ट ल्यूटिनेंट आते हैं यानागिटा और उसे अपने साथ छत के ऊपर ले जाते हैं बातें बातें करने के लिए। वो दोनों काफ़ी देर तक आपस में बातें करते हैं और दूसरी तरफ सोल्जर्स टेंट बना रहे थे ताकि वो विलेजर्स वहाँ पर रह सके और उन्हें खाना भी दिया जाता है और वो विलेजर खाने को एकदम घूर के देख रहे थे। फिर सीन शिफ्ट होता है यूजी की तरफ। फर्स्ट ल्यूटिनेंट कहते हैं ये प्लेनेट खजाने का भंडार है, यहाँ पर बिल्कुल भी पॉल्यूशन नहीं है, हमारी सिविलाइजेशन इससे काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड है। फिर हम अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, सभी गाँव वाले अपने अपने नाम बताते हैं। काटो कहता है मेरा नाम काटो है और ये मेरी स्टूडेंट लीले है। उसके बाद रूरी अपना नाम बताती है, मेरा नाम रूरी मर्क्यूरी है और मैं डार्क गॉड की अपोस्टल हूँ। फिर टूका अपना नाम बताती है। इन गांव वालों और यूजी की टीम की लैंग्वेज अलग अलग होती है, इसलिए यूजी इशारों से बताने की कोशिश करता है हम तुम लोगों का घर बाहर बनाएंगे तो चलो चलते। उसके बाद काम शुरू किया जाता है, बड़े बड़े मशीनों से काम शुरू हो जाता है, मतलब जिसे भी से। और लीले, काटो और टूका इसे बड़े गौर से देख रहे थे क्योंकि इनके लिए स्पेशल था। और इन गांव वालों के लिए बाकी मेंबर्स खाना बना रहे थे। जो खाना बना रहा था वो लीले से कहता है इसे टाइकोन कहते हैं। उसके बाद सभी के लिए खाना बन जाता है और काटो जब खाना खाता है वो काफ़ी खुश हो जाता है।
और कहता है, ऐसा मैंने कभी नहीं खाया। फिर सीन चेंज होता है, हमें चाइना के प्रेसिडेंट का सीन दिखाया जाता है। चाइना का प्रेसिडेंट एक गाड़ी में होता है और कह रहा था, आखिर वो गेट जापान में ही क्यों खिला, उसकी ज़रूरत हमें थी, हम जापान के साथ अच्छा संबंध बना रखेंगे। फिर दोबारा सीन चेंज होता है, यूजी काफ़ी दिनों से नहाया नहीं था, इसलिए वो नहाकर काफ़ी खुश होता है। यूजी कहता है, ये तो बिल्कुल जन्नत जैसा है। और दूसरी तरफ लड़कियों के लिए भी एक अलग जगह थी। एक सूट पहना बंदा लड़कियां जहाँ पर नहा रही थी वहाँ पर घुसने की कोशिश करता है, पर वो सर में लीले होते जिसने सूट पहना था। उसके बाद रूरी, लीले और टूका नहाने लगती है। वो तीनों काफी हैरान थी, ऐसी जगह पर पानी मिल गया। लीले कहते हैं, यूजी ने कहा था हम लोग रोज बात ले सकते हैं। और टूका कहते हैं, क्या उस बंदे ने मुझे बचाया था? और रूरी कहते हैं, हाँ बिल्कुल, उसके कुछ साथियों ने, हाँ बिल्कुल उसने और उसके साथियों ने मिलकर तुम्हें बचाया था। उसके बाद टूका और रूरी मिलकर दो लड़कियों को नहलाने लगते हैं क्योंकि दोनों काफ़ी छोटी थी। फिर सीन चेंज होता है, डुरान अभी तक जिंदा था। असल में उसका पैर और हाथ नहीं था, लेकिन वो बिल्कुल जिंदा था। और डुरान के पास ही प्रिंसेस पीना होती है और डुरान उसे कहता है, क्या तुम्हें पता नहीं एनलेस हिल के पास क्या हुआ था? असल में हमारी लड़ाई के से पहले ही इंपीरियल आर्मी हार चुकी थी। पीना कहती है, मुझे पता है इंपीरियल आर्मी पहले ही हार चुकी थी। और डुरान कहता है, हमारी आर्मी ने मरते दम तक फाइट की, असल में हमारा दुश्मन हमारे पीछे ही था, हमारा दुश्मन एम्पायर है। और पीना कहते हैं, वैसे आप मुझे ये बताइए आप दुश्मनों के बारे में क्या जानते हैं? लेकिन डुरान काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उसे कहता है, अगर तुम्हें पता लगाना है तो खुद एनलेस हिल के पास जाओ। बातें खत्म करने के बाद प्रिंसेस पीना अपने साथियों के पास आ जाती है और कहती है, हम लोगों को एनलेस हिल के पास जाना ही पड़ेगा, हम लोग सबसे पहले इटालिका जाएंगे क्योंकि इटालिका एनलेस हिल के पास है। फिर सीन चेंज होता है, यूजी काफ़ी ज़्यादा खुश होता है क्योंकि वो इंटरनेट के इस्तेमाल कर सकता था क्योंकि वहाँ पर एक टावर को लगा दिया गया था। यूजी कहता है, मैं काफ़ी खुश हूँ, अब मैं अपनी गेम को अपडेट कर सकता हूँ। यूजी के पास ही दो लड़कियाँ होती है, लेकिन यूजी उन दोनों की बात बिल्कुल भी सुन नहीं रहा था, इसलिए एक लड़की उसे लाती मार देती है और यूजी चिल्लाता ही रह जाता है। एक लड़की कहती है, हम लोग टूना के बारे में बात करना चाहते हैं क्योंकि टूना हर चीज़ हर चीज़ दो लोगों के लिए मांगती है, खाना भी और कपड़े भी, लेकिन वो दूसरा हिस्सा हमेशा छोड़ देती है और वो हमेशा कपड़े लड़कों के मांगती है, पता नहीं क्यों। यूजी कहता है, शायद वो अपनी इमेजिनरी बॉयफ्रेंड के लिए करती हो। फिर सीन टूका की तरफ शिफ्ट होता है। असल में गैस इसका नाम टूका है ना कि टूना। और टूका कहते हैं, हमें यहाँ पर सब कुछ फ्री में मिल रहा है, शायद हमें आगे जाकर अपनी बॉडी को ही बेचना पड़ेगा। तभी वहाँ पर लीले आती है और लीले के हाथ में एक ड्रैगन विंग्ड होता है। लीले उनको बहुत सारे ड्रैगन्स के पास ले जाती है जो मरे हुए थे। इन सभी को यूजी की टीम ने मारा था। और लीले कहते हैं, ड्रैगन विंग्ड काफ़ी महंगे बिकते हैं, हम मदद कर सकते हैं इन्हें बेचने में। टोका कहते हैं, इसका मतलब हमें अपनी बॉडी को नहीं बेचना पड़ेगा। अब यूजी की टीम इटालिका जाने वाले थे क्योंकि लीले ने बताया था ड्रैगन विंग्ड इटालिका में बेचे जाते हैं। लीले बड़े गौर से कंपास को देख रही थी और काफ़ी समय के बाद वो लोग इटालिका तक लगभग पहुंच ही जाते हैं।
सामने से काफ़ी सारा धुआं आ रहा था, इसलिए यूजी और कुराटा बात कर लेते आखिर वहाँ पर क्या चल रहा होगा। फिर हमें इटालिका का सीन दिखाया जाता है, वहाँ पर एक जंग चल रही थी और काफ़ी सारे लोगों ने इटालिका पर अटैक कर दिया था। प्रिंसेस पिन्ना और उसके साथी उन लोगों को रोक रहे थे। यूनो और नॉर्मा की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती है, लेकिन ग्रे बिल्कुल ठीक होता है क्योंकि उसको फाइटिंग का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा होता है। प्रिंसेस पिना अपने साथियों से पूछती है, आखिर तुम लोगों की हालत कैसी है? ग्रे हंसते हुए कहता है, मुझे क्या होना था, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। उसके बाद प्रिंसेस पीना और यूनो कहीं पर जाने लगते हैं और प्रिंसेस पीना कहती है, यहाँ पर अटैक हो गया, मुझे लगा कि यहाँ पर अटैक करने वाले दूसरी दुनिया के लोग होंगे, लेकिन यहाँ पर आने के बाद पता चला ये तो हमारी ट्रूप्स के लोग हैं जो अब लुटेरे में बदल चुके हैं। हमें बस तीन दिन तक इन लोगों को संभालना पड़ेगा, फिर आगे से हमें मदद आ जाएगी। नेक्स्ट में प्रिंसेस पिना आराम कर रही थी, उसके पास औरत आती है और कहती है, अगर आप ऐसे ही स्वादिष्ट खानों से अपना पेट भर लेगी तो आप लड़ाई में कुछ भी नहीं कर पाएगी, आपका पेट खराब हो जाएगा। और प्रिंसेस पीना कहती है, ठीक है तो मैं गेस्ट रूम में आराम करने के लिए जा रही हूँ। पीना कहती है, अगर कोई ज़रूरी बात हुई तो मुझे जल्दी से खबर करना। और साथ ही ये भी कहती है, अगर मैं नहीं उठी तो तुम क्या करोगी? और सर्वेंट कहती है, जब तक आप नहीं उठोगी तब तक मैं आपके ऊपर ठंडा पानी डालती रहूँगी। और पीना कहती है, बढ़िया। उसके बाद वो गेस्ट रूम में जाकर आराम करने लगती है और वहीं पर सो जाती है। फिर हमें प्रिंसेस मीना का पास दिखाया जाता है, वो लगभग नौ दस साल की थी और एक नाइट बनने के सपने देखती थी। पीना कहती है, इसका नाम ग्रे है और यहाँ से हमें ट्रेन करने वाले हैं, हम लोग एक नाइट बनकर ही रहेंगे। उसके बाद सारी की सारी लड़कियाँ लेफ्ट राइट करते हुए आगे बढ़ने लगती है। उनमें से यूनो भी होते हैं जो गिर जाती है और माफ़ी मांगने लगती है। और ग्रे प्रिंसेस मीना से कहता है, आप सचमुच एक नाइट बनना चाहती हो, वैसे आपका नाइट बनना बुरा नहीं होगा। और प्रिंसेस पीना कहती है, तो ठीक है, हमें इस तरह ट्रेन करो जैसे हमें मानना चाहते हो। उसके बाद से ही ग्रे काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हुए प्रिंसेस पीना और बाकी लड़कियों को काफ़ी ज़्यादा ट्रेन करता है और इसी तरह सात साल बीत जाते हैं। प्रिंसेस पीना बड़ी हो चुकी थी और काफ़ी ज़्यादा ट्रेन भी हो चुकी थी। प्रिंसेस पीना और बाकी लड़कियाँ गार्ड्स का सम्मान करने के लिए जाते हैं क्योंकि वो लोग वाइट में जाने वाले थे। नेक्स्ट सीन में प्रिंसेस पीना काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होती है और कहती है, हम लोग क्या बस डेकोरेशन के लिए है और बस सम्मान करते रहेंगे। असल में प्रिंसेस पीना फाइट कर कर अपने एम्पायर को भी बचाना चाहती थी और आखिरकार पीना को एक मौका मिल जाता है खुद को साबित करने का। किंग ने प्रिंसेस से कहा था, तुम्हें दूसरी दुनिया के लोगों को इन्वेस्टिगेट करना है। फिर सीन प्रेजेंट में आता है, प्रिंसेस पीना के ऊपर पानी फेंका जाता है और उसे उठाया जाता है क्योंकि इटालिका की तरफ कुछ लोग बढ़ रहे थे। असल में वो लोग यूजी की टीम होती है। गाड़ी में से लीले और एल्फ निकलती है, यानी कि टूना निकलती है और साथ ही रूरी भी निकलती है। रूरी को देखकर प्रिंसेस पीना पहचान जाती है और कहती है, ये तो रूरी द रीपर है, डार्क गॉड की अपोस्टल इससे पहले मैं एक बार मिल चुकी हूँ, क्या ये भी लुटोरे को साथ मिल चुकी है और हम पर हमला करने के लिए आई हो? नहीं, ये शायद हमारी मदद करने के लिए आई हो। प्रिंसेस मीना जल्दी से दरवाज़ा खोलती है और कहती है, आप सभी लोगों का यहाँ पर स्वागत है। लेकिन दरवाज़ा यूजी को लगा था और वो वहीं पर गिर जाता है। लीले प्रिंसेस पर काफ़ी ज़्यादा चिल्लाती है और कहते हैं, तुमने क्या कर दिया, इसे काफ़ी ज़्यादा लगी है। लेकिन यूजी जल्दी से खड़ा हो जाता है। और उसके बाद पीना उन सभी को अंदर आने की इजाज़त दे देती है और इटालिका के रूलर के कमरे के बाहर ले जाती है और कहती है, कमरे के अंदर इटालिका के हाल ही रूलर रहती है, उसका नाम म्यू है। जैसे ही दरवाज़ा खुला जाता है, इटालिका की रूलर एक छोटी सी बच्ची थी जिसे शायद दो के पहाड़ी भी नहीं आते होंगे। यूजी उसे देखकर काफ़ी ज़्यादा चौंक जाता है। उसके बाद वो सब लोग एक कमरे में बैठ जाते हैं बातें बातें करने के लिए, यानी मीटिंग करने के लिए। और प्रिंसेस पीना कहती है, तुम लोग कह रहे हो तुम लोग हमारी मदद करोगे? और यूजी कहता है, हाँ बिल्कुल, और तुम्हें भी हमारी मदद करनी पड़ेगी, हम ड्रैगन स्कल्स को बेचना चाहते हैं। प्रिंसेस पीना अपना दिमाग लड़ाती है और कहती है, तो ठीक है, तुम लोगों को साउथ गेट की रक्षा करनी है। नेक्स्ट सीन में यूजी की टीम साउथ गेट की यहाँ पर होती है और you know princess से कहती है, क्या आपने सही किया इन लोगों को अंदर बुलाकर? और प्रिंसेस कहती है, हमारे पास कोई भी चॉइस नहीं है, हमें मदद लेनी पड़ेगी। फिर मैं शाम का सीन दिखाया जाता है। असल में यूजी को पहले ही पता था प्रिंसेस पीना उन्हें बस चारे की तरह इस्तेमाल कर रही है। यूजी अपने टीम मेंबर को बता देता है, प्रिंसेस ने हमें बस चारे की तरह इस्तेमाल किया है, साउथ गेट के ऊपर पहली अटैक हुआ था और ये काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, लुटेरे पक्का यहीं से आएंगे, अगर हम लोग मर जाते हैं तो प्रिंसेस पीना ने पहले ही कुछ सोच के रखा होगा उन लुटेरों को संभालने के लिए। लेकिन जैसा प्रिंसेस पीना ने सोचा था वैसा बिल्कुल भी नहीं होता। ईस्ट गेट की तरफ अटैक होता है और लुटेरे काफ़ी सारे थे, इसलिए ईस्ट गेट उसे संभाल नहीं पाता। और जीजू की टीम को भी खबर मिल जाती है ईस्ट गेट की तरफ अटैक हुआ है और लुटेरे के साथ एक मैजिशियन टाइप की लड़की भी थी। और नॉर्मा कहता है, ये तो एक स्पिरिट विंटर है। दुश्मन टीम की आर्मी से काफ़ी सारे लोग गेट के ऊपर चढ़ जाते हैं और दीवार के ऊपर से आने लगते हैं। नॉर्मा और बाकी लोग उन्हें संभालने लगते हैं। दुश्मन टीम दरवाजे खोलने में भी कामयाब हो जाते हैं और अंदर घुस आते हैं। वो सबसे पहले नॉर्मल लोगों को अपना शिकार बनाते हैं। नॉर्मल लोग भी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और वो लोग भी हथियार उठा लेते हैं, लेकिन उन्हें बिल्कुल भी फाइटिंग का एक्सपीरियंस नहीं होता, इसीलिए वो लोग मरने लगते हैं। और ये सब कुछ प्रिंसेस पीना भी देख रही थी। वो कहती है, अगर मैं उन लोगों से मदद भी मांगू तब भी वो लोग नहीं करेंगे। सीन जाता है यूजी की तरफ। यूजी कहता है, मैं देखना चाहता हूँ प्रिंसेस, अब तुम क्या करने वाली हो।